नमस्कार FARIDABAD, मैं सौरभ भारद्वाज और हम लोग पहुंचे हैं गांव पाली और पाली के पूर्व सरपंच गिरिराज भड़ाना जी हमारे साथ हैं। आरोप लग रहा है, आरोप लग रहा है कि एक भूमि विवाद को लेकर उन पर आरोप लग रहा है और अभी दो दिन पहले हमने एक वीडियो भी चलाया था, आपने सुना भी होगा। अ, भड़ाना जी वो बड़ा कि जी बदमाशों के माध्यम से और ज़मीन पे कब्जा करने की कोशिश हो रही है और धमकी दी जाती है, वो उस तरह का भी मामला रहा।
भैया जी हकीकत भैया जी मैं बताऊं, ये ज़मीन बाजड़ी गांव का मौजा है, रकबा बाजड़ी गांव, जहां हम खड़े बाजड़ी गांव का रकबा है।
क्या है हकीकत, क्या है वो बताएं। हम्म, जहां हम खड़े हैं ये बाजड़ी गांव का। जी।
इस ज़मीन के चार भाई थे, चारों भाइयों ने एक ने ज़मीन आज तक बेची नहीं है और जिसने नहीं बेची उसी ने मेरे पे आरोप लगाया है, अक मेरे बदमाशों से ताल्लुकात है, उनसे ताल्लुकात है, इनसे ताल्लुकात है, ये मेरे बारे में बोला गया।
हम्म, हम्म, हम्म,
या तो वो मेरे को ये बताए कि उसकी ज़मीन मैंने आज तक खरीदी हो, या उससे मेरे को बदतमीजी हुई हो, या मैंने उसके लिए कहीं बोला हो, या मैंने किसी से फ़ोन करवाया हो, तो वो बात जायज़ है।
हम्म।
और मैं वहाँ पे किसी और का नाम लेके बोलने लगूं, उस बात का तो कोई है नहीं। मेरे इस ज़मीन में साढ़े ग्यारह एकड़ में से मेरे पास पौने तीन एकड़ ज़मीन नहीं है जो उस लड़के की मदर के नाम है, बाकी ज़मीन का मैं मालिक हूँ।
अच्छा, आपने परचेज कर ली।
मैंने परहेज कर तीन उनके तीनों से कर रखी है, तीन फिर मैंने बचा हुआ है उसमें।
अच्छा, तीन शेयर आपने खरीद रखे हैं और एक शेयर बचा हुआ है। हम्म, तो आपने कब खरीदे ये शेयर?
मैंने 2000 उसके जो चाचा है, ताऊ है, जिसका नाम वो ले रहा है, वो मैंने 2006 में खरीदा है।
अच्छा,
और 2006 से रात तक 2021 तक उसने मेरे नाम ना तो कोई कंप्लेंट है, ना कोई मेरे पास अपनी कहीं शिकायत है, मतलब कहीं भी कोई मेरे बारे में कुछ नहीं थी। 2021 में जो राहुल है, इसने उस पर मेरे पे झूठा मुकदमाने की कोशिश करी। उसके पहले 2012 में मेरे साथ मुनेश त्यागी जो इसकी मदर है, उनने मेरे के लिए तकसीम का केस डाल रखा, जिसमें मैं पार्टी बना रखा हूँ। आज ये लोग कहते हैं कि हमने ज़मीन नहीं बेची थी। अगर ज़मीन नहीं बेची थी तो 2012 से मैं पार्टी क्यों बना रखा हूँ? भाई उसके ताऊ की ज़मीन खरीदे अभी तो मैं पार्टी बना हुआ हूँ।
छठवीं पार्टी बनाई जी।
अगर मैंने नहीं तो उस दिन से मेरी कंप्लेंट क्यों नहीं दी गई? ये मेरे को मानसिक टेंशन और बदतमीजी बोलने के अलावा इनके पास कुछ नहीं है।
नहीं, बार बार कहते हैं सुंदर भाटी का नाम ले।
ना मेरा सुंदर भाटी से कोई लेन देन है, ना मेरा किसी और से लेन देन है। और इस ज़मीन के अलावा अगर FARIDABAD शहर बहुत बड़ा शहर है, अगर मेरे खिलाफ कोई तो मुकदमा होगा।
जी,
अगर मैं इस टाइप का आदमी हूँ, अगर मैं इस टाइप का आदमी, कोई मुकदमाबाजी तो होगी।
सम्मानित आदमी हैं जी। जी।
अब मेरे कहने से तो मैं ना बढ़िया बनूंगा ना घटिया बनूंगा, ये FARIDABAD समाज बताएगा। पुलिस प्रशासन को, कोर्ट को सिर्फ गुमराह करते हैं, अनिल विज जी को गुमराह करते हैं, अगर उनके पास कोई पेपर है, जैसे मैं आपके सामने आया हूँ, मैं कागज़ आपके सामने लेके आया हूँ, ये कागज़ है।
आप कागज़ लेकर आए हैं।
और इन कागजों के माध्यम से कह रहा हूँ, वो भी अपने कागज़ लेकर आपके पास और प्रशासन के पास पहुँचे।
हम्म।
अब उनके पास तो कुछ है नहीं। कभी किसी से कुछ कहते हैं, कभी किसी से कुछ कहते हैं। ये मेन बात है।
चाहते क्या हैं वो?
वो चाहते हैं कि उनका जो ज़मीन का जो टुकड़ा है, मेरे ग्यारह एकड़ में बीच में लेना चाहते हैं, मेरे को ब्लैकमेल करना चाहते हैं।
हम्म।
ग्यारह फुट का रास्ता लगा हुआ, जितना उनका शेयर बनता है, वो अपना शेयर लो, मेरा उनसे कोई लेन देन नहीं है।
तकसीम कराएँ और अपना शेयर लें।
तकसीम कराए और अपना शेयर लें। उसके लिए अभी भी मैंने कोर्ट में केस चल रहा है, उसके लिए मैंने एफिडेविट कोर्ट में दे रखा है। अब इनका ग्यारह फुट पे जितना शेयर बनता है, अपना शेयर लो और अपना काम करो, मेरे क्यों क्यों टेंशन दे रहे हो?
हम्म।
ये ज़मीन के रेट हो गए महँगे, ये मेरे को ब्लैकमेल किया जा रहा है और कुछ भी इस बात में नहीं है।
हम्म।
राजनीतिक दबावों से मेरे पे इसने मुकदमा दर्ज कराने की कोशिश करी, उसमें मैंने शामिल तफ्तीश हुआ, उसमें सीपी साहब थे जो है अपना जी उनका ना, शुभ नाम था जी, तो ठाकुर साहब थे, उन्होंने तफ्तीश कराई, उसमें ओपी सिंह जी, उस उन्होंने तक उन्होंने इसकी इंक्वायरी करवाई, उसमें मेरे को क्लीन चिट दे दिया कि राज मुकदमा नहीं बनता।
ओपी सिंह जी।
पर अनिल विज के पास से जाकर अनिल विज को गुमराह करके और राजनीतिक दबाव से मेरे पे मुकदमा दर्ज कराया।
कौन है जो राजनीतिक दबाव डाल रहा है?
ये ये तो ये अपना राहुल त्यागी है, और कौन होगा जी? मैं तो किसी से इनके पीछे जी यही बताएँगे जी, मेरे को तो पता है नहीं।
नहीं इनके पीछे क्या राजनीतिक
ये जैसे मेरे लिए झूठा नाम ले, मैं तो किसी का झूठा नाम नहीं ले रहा, ये मेरे लिए झूठा नाम ले रहे हैं, मैं तो किसी का नाम नहीं ले रहा ना।
हम्म।
जब मेरे पास किसी का सबूत ही नहीं है, मैं क्यों बोलूं किसी के लिए?
हम्म। आपने ज़मीन परचेज कर रखी है और आप कह रहे हैं कि जो इनका हिस्सा बनता है वो इनको दिया जाए और और वो जो दो कर्म का रास्ता होता है कदीमी जो रास्ता होता है खेत में जाने का जो रास्ता होता है वो रास्ता उस पर
दिया जाए। हाँ, रास्ता होता है वो उस पर इनका जितना शेयर बनता मेरे से ले लो, और इनके साथ मैंने कोई गलती करी है तो उसको मेरे प्रशासन को पेपर दो। अब झूठ बोलने से काम चलेगा नहीं जी। अब 20 साल बाद 22 साल बाद कहते हैं जिन्होंने जमीन नहीं बेची। अरे बारह से तो तेरे भाइयों ने मैं पार्ट तकसीम केस बना रखा मेरे पे, मुकदमा लड़ रहा हूं 2012 से।
मुकदमा लड़ रहे हैं। हम्म,
ये हाल है जी इनके।
ये हाल है और इसमें कोई कोई धमकी का मामला नहीं है।
मेरा किसी से कोई धमकी है तो उसका सबूत दे प्रशासन को दो। पुलिस प्रशासन को, कोर्ट को गुमराह किया जा रहा है और कुछ भी बात नहीं है। अगर कोई बात सत्य है तो आपके माध्यम से मैं भी कह रहा हूं, जैसे मैं आपके सामने आया हूं, ये आपके सामने आया पेपर दें, अगर जी हमारा ये गलत है।
जी। जैसा आप कागज़ लेकर आए हैं।
मैं कागज लेकर आया हूं, मेरा इनको बोल दिया कोर्ट का मेरा इनका केस चल रहा है, कोर्ट के डेट है, आज कोर्ट की डेट थी।
हम्म।
अगर ये मेरे से कोर्ट केस को निपटाना चाहते हैं जल्दी में तो ये छह छह महीने की डेट क्यों ले रहे हैं?
हम्म।
आज इन्हें फिर अगस्त की ले ली डेट। ये सिर्फ मेरे को गुमराह किया जा रहा है, अपनी जमीन बीच में लेकर मेरे को टॉर्चर। राहुल से ना मेरे को लेना है ना मेरा देना है। और जिस ताऊ के लिए कह रहा वही ताऊ पार्टी बना रखा था 2012 में, आज तक मेरे को।
हम्म।
उस दिन जब कोर्ट केस था तकसीम के लिए, तो उनको ये नहीं पता जमीन गिरिराज के नाम क्यों बनाया था मेरे को।
तकसीम के लिए।
अपने चाचा से ताऊ से पूछते, अगर तुमने जमीन गिरिराज को बेची नहीं बेची है, अगर मेरे रिकॉर्ड में थी, मेरे नाम थी, जब भी तो मैं पार्टी बना।
तभी पार्टी बने ठीक बात है।
ये है।
ठीक बात है।
और भारद्वाज जी मैं दोबारा फिर दोहरा के कह रहा हूँ, अगर उनके पास कोई सत्य है तो प्रशासन को दे, मेरे को दे, आपको दे। अगर भाई हमारे साथ गलत हो रहा है, सामाजिक तौर पे दे, सिर्फ़ झूठ बोलने से काम नहीं चलेगा। मैंने ना राहुल की ज़मीन ली है, ना मेरे राहुल से को मतलब है। वो तो अपने ताऊ का लेकर मेरे को ब्लैकमेल कर रहा है, अगर मैं उसको ज़मीन तैतीस फुट रास्ते पे दूँ, इसलिए ये केस है और कोई केस नहीं है इसमें।
इसलिए केस है कि उस केस के माध्यम से वो चाहते हैं कि आ, उन्हें जो चौड़ी सड़क पर रास्ता मिल जाए।
हाँ। चौड़ी सड़क पे मैं उनको लगा के दूँ,
हम्म,
जबकि जो कानून के हिसाब से ग्यारह फुट पे शेयर होल्डर है हम चारों चारों के बराबर बनती है, ले लो अपना।
हम्म, हम्म। तो ये जो तैतीस फुट है ये ये कौन सा?
ये मेरी अलग ज़मीन है।
अच्छा ओके।
हाँ ये सारी ज़मीन मेरी अलग से।
अच्छा आप यहाँ डेवलपर हैं आपने वो ज़मीन पहले से ले रखी है और उसमें जाने के लिए अपना तैतीस फुट का रास्ता छोड़ रखा है।
बस।
तो ये ये चाहते हैं कि इनका जो शेयर है उसे आप तैतीस फुट पे दे दें।
तैतीस फुट लगा के दे।
ओ
और, और ज़मीन का एक लॉ है जिसका भी जो शेयर होल्डर जिस पे ग्यारह फुट का रास्ता गवर्नमेंट ही एक फुट लगो ग्यारह फुट लगो सौ फुट लगो उस पर शेयर उसको मिलता है।
मिलता है?
हम उसको देने के लिए तैयार हैं। बस जितना तेरा शेयर बनता ले क्यों लड़ाई लड़ रहा हमसे?
हम्म।
अपनी ज़मीन दो किसी को मत दो हमें तुम्हारी ज़मीन से क्या मतलब? अब जो लैंग्वेज बोलता है मेरे को ना सिर्फ़ गिल्टी फील करने के लिए अगर मैं गुस्सा हूँ और इसके साथ को बदतमीजी करूँ मैं इतना पागल नहीं हूँ मेरे को कानून पे भरोसा पुलिस पे भरोसा है और समाज पे भरोसा है। अगर मैं कोई गलत काम करूँगा तो वो क्लियर हो जाएगा।
क्लियर हो जाएगा।
हाँ मैं इनसे नहीं जीतूँगा।
जी।
हाँ इतना ज़रूर है जो इसने मेरे लिए बोला है इसकी मैं अपनी वकील से सलाह करके कोर्ट कानून कार्रवाई करूँगा ज़रूर।
कानूनी कार्रवाई करेंगे ज़रूर।
मैं बदतमीजी नहीं करूँगा।
जो लीगल एक्शन बनेगा वो आप करेंगे।
जो लीगल बनेगा वो करूँगा बदतमीजी नहीं करूँगा। ये जो बोलना इन्हें बोलने दो।
मतलब ये केवल और केवल जो भूमि विवाद है उस भूमि विवाद को अपने पक्ष में करने के लिए ये वो जो धमकी वाला जो इन्होंने जोड़ा है कि बदमाश से धमकी दिला रहे हैं और यूपी का बदमाश है जिससे धमकी दिला रहे हैं सुंदर भाटी से धमकी दिला तो वो केवल उस लिए जोड़ा गया है ताकि वो हाईलाइट हो मामला।
जी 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 जी। ऐसा है सर ना तो मेरा सुंदर भाटी यारी ना रिश्तेदारी ना मेरा लेना ना देना। ज़िंदगी में कभी तो कोई किसी से राम राम तो हो मेरा वो भी नहीं है।
ठीक बात है।
अब उसके लिए कि बोल रहे हैं मैं अब किसी और का नाम कह दूं मेरे को मोदी ने दे रखा है ये तो बेफजूली बातें हैं।
ठीक बात है।
ग्यारह फुट का उनका रास्ता मेरे को तो ब्लैकमेल ये कर रहे हैं कि इनको मैं ब्लैक तकसीम का केस है।
जी।
तकसीम जो उनका जहां गवर्नमेंट देगी मैं लूंगा मेरे को देगी।
चार हिस्से थे उनमें से तीन हिस्से आपने परचेज कर लिए।
मेरे पर दे।
आप कह रहे हैं कि जो सरकारी रास्ता है उस सरकारी रास्ते पे आप अपनी ज़मीन ले लो और ख़त्म करो।
वो मेरे पास है कोर्ट अगर ये कहीं भी करना चाहे और प्रशासन को ही तसल्ली करने के लिए मैं पेपर दे चुका हूं। जमाबंदी में 2005 से मालिक हूं मैं।
हम्म।
अगर मैं 2005 से मालिक हूं तो फिर मेरे को मेरा हिस्सा नहीं बनता है।
हम्म।
तो ये प्रशासन को देगा प्रशासन मेरे को दो मिनट में नहीं रोक देगा। जब इनके पल्ले कुछ नहीं है ये तो हवा फैला रहे मेरी बदनामी कर रहे हैं।
बदनाम।
मेन कारण ये है कि बदनामी से टॉर्चर हो और ये हमें दे दे। एक रुपए के लिए दो रुपए का माल दे दे इनको।
पूर्व सरपंच हैं आप यहाँ के।
ये बात है जी।
तो FARIDABAD आपने सुना, गिरिराज भड़ाना जी का पक्ष सुना आपने, और जैसा वो बता रहे हैं कि उनके पास सारे दस्तावेज हैं, ज़मीन खरीद चुके हैं वो, चार में से तीन हिस्से वो ज़मीन खरीद चुके हैं, लेकिन वो जो चौथा हिस्सा है उस चौथे हिस्से को लेकर जो पार्टी है, जो जो दूसरा पक्ष है, वो लगातार इन पर आरोप लगा रहा है, इनसे मांग कर रहा है कि उसे जो कीमती हिस्सा है, कीमती जहाँ कीमत ज़्यादा है ज़मीन की, वहाँ उन्हें वो शेयर दिया जाए, वो उनका शेयर जो है वो वहाँ नापा जाए ताकि उन्हें उसका लाभ मिल सके।
ज़्यादा है।
और वो ये कह रहे हैं कि उन्होंने अपनी ज़मीन के लिए अपना रास्ता छोड़ा।
अपना रास्ता छोड़ा। सर, एक बात सबसे बड़ी बताऊँ, राहुल को मैं, वो अपने जिस चाचा के ताऊ के लिए मदद मांग रहा है। 2012 से पार्टी बनाया मेरे को। उस दिन चाचा कहाँ था? अब उस दिन ज़मीन तो यही थी। जब नहीं पता थी चाचा की ज़मीन गिरिराज ने ले रखी, नहीं ले रखी है। आज मेरा उससे को लेना नहीं, देना नहीं, वो अपनी ज़मीन अपने पास रखे। आज वो चाचा का लाडला क्यों हो रहा है? चाचा का लाडला हो रहा लालच में।
हम्म। तो अभी क्या अभी क्या रेट चल रहा है यहाँ भड़ाना जी, ये रेट?
यानी उसी दिन चाचा से पूछता। ऐसा जी एक करोड़ रुपए एकड़ का रेट है यहाँ पे, जो सर्कल रेट है एक करोड़ रुपए का ही है यहाँ पे।
अच्छा अच्छा,
ठीक है जी, उसको कुछ नहीं है। वो ब्लैकमेल के काम में अपनी ज़मीन को दे रहा है। ग्यारह फुट का रास्ता है, ग्यारह फुट पे जो उसका शेर बनता है वो ले।
और वहाँ वहाँ कितना रह जाएगा जी अगर ग्यारह फुट पे रहे वो?
उसका साठ फुट का फ्रंट आएगा, बाकी लंबाई आएगी जितनी लंबाई ज़मीन की है जी। जितना उसका बनेगा, जो कानून कार्रवाई होगी, मैं उस पर पक्का भरोसा मेरे को।
नहीं, वहाँ कितने कितना रह जाएगा, कीमत कितनी रह जाएगी वहाँ?
वो तो बराबर है जी, वो किसी के लिए वो नहीं है जी।
कीमत बराबर है।
कीमत बराबर है इसलिए ग्यारह फुट है जी, मैं अपनी ज़मीन में रास्ता छोड़ूँगा तो मैं कीमत जब लूँगा ना जी।
हम्म,
ग्यारह फुट पर तो उसकी भी बराबर है, मेरी बराबर है।
ग्यारह फुट पर, लेकिन वो अपने अपनी अप्रोच चौड़ी रखना चाहते हैं।
हाँ। भाई जो ज़मीन छोड़ेगा उसी की तो अप्रोच चौड़ी बनेगी।
हाँ, तीन गुना ज़्यादा हो गई ना।
तीन गुना ज़्यादा होगी जी, वो छोड़ता ही नहीं है।
तैतीस
वो तो ये है कि तुम छोड़ के दो।
तैतीस फुट।
और राहुल से, से बात पूछो, भैया तेरा मेरा कोई लेन देन है?
हम्म,
तेरा मेरा तकसीम का तेरी मदर के साथ है। वो जो कौन कोर्ट देगा वो मैं मान लूँगा।
कोर्ट देगा वो,
पुलिस प्रशासन में गलत काम करूँगा मैं उसे मान लूँगा। पुलिस को कभी गालियाँ देता जी मेरा एसीपी नहीं सुन रहा, मेरा एसएचओ नहीं सुन रहा, मेरा सीपी नहीं सुन रहा, मैं कल अनिल विज के जाऊँगा, अनिल विज से ये करवाऊँगा। अरे भैया साहब ये ऑर्डर करेंगे, कानून तो देख कर करेगा काम।
कानून अपना
मेरे से कानून, मेरे कहने से तो कानून काम करेगा नहीं। वो अपनी कानून की चीज दिखाए जी मेरे मेरे साथ ये गलत हो रहा है, उसके लिए कानून कार्रवाई करेगा, मैं कानून का सहयोग करूँगा।
कानून का सहयोग करूँगा। जोड़ेंगे FARIDABAD आपको शहर की ऐसी ही और महत्वपूर्ण खबरों के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।